जब भी दिमाग में आये कि चीजे एक कल कर लूँगा समझ लेना चटत रही है सफलता आपके हाथ से धीरे दे दोस्तो नवसकार मैं निर्मले दो स्वाधत करता हूं आपका एक बार फिर से मेरे सी यूटीव चैनल में दोस्तो एक छोटा सा रूल आपके साथ सेर कर रहा हू समझ लो यह नियाम बहुत छोटा है लेकिन यह आपको जिंदगी में हर उस उचाई तक पहुंचाएगा जहां तक आप पहुंचना चाहिए तो रूल क्या है कि जब भी आपके दिमाग में आये कि चीजे कल कर लूँगा जब भी ऐसा आपके दिमाग में आये कि मैं इसको क कर लोगा बस वहीं पर आपको अटेक करना कि यह नहीं है अगर काम है तो आज कि हो एगर आपना लोगे तो दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो आपको सके क्योंकि कले सो आज कर आज कर सू अब अकर ने परल ने होए हैं बहुरी करेगा मुए हो बहुत सारी लोग जो आज के अपने काम को कल पर टाल देटे पें रोग्म कभी नहीं बहुत बार आपने भी देखा होगा कि कोई काम को जो आज करते तो आसानी से बजाता आपने यह बोल के छोड़ दिया है कि मैं कल कर लोगा और कल आपने उस चीज को यह तो आप भूल गए या फिर उसकी इंपॉर्टेंस हो समय कम होई आपने उस काम को किया ही नहीं और वही छोटा सा काम जो आसानी से हो सकता था कुछ दिनों के बार आपके लिए एमर्जेंसी और इंपॉर्टेंट बन दाता है तो जो काम आज करना है उसको आज ही खतम करो यह वूल अपनाना शुरू कर दो क्योंकि बहुत सारे लोगों का इंटेंसन ऐसा रहता है कि आज करे सब कल कर कल करे सब बर्सो इतनी भी जल्दी क्या है जीना है जब बर्सो फिर उनको फश्तानें की अलवा कुछ हासिल नहीं होती है लोग समय रहते हैं 20 के एज में 25 के जिम्मेदारी अगर नहीं समझ पाते तो बच्चास के एज में जब उनको समय सीखाता है उनकी जिम्मेदारी तो उनको बहुत तकलीफ होता है तब वहाँ पर जाके उनको यह एहसास होता है कि कास मैंने वो चीजे जब समय था तभी कर लिया हो तो किसी भी काम को कल्ग पर ना डाले कोई भी काम जो आज करना चाहिए किजिए ब़िए अभी मौस्टीबल है तो अभी करना सुरू कर दिज़ें क्योंकि समय कभी किसी के लिए रुपाइड किसी का अपकर के लिए बैठाने में रहल यह वकद निकल शकता है आप कर पाये तो अच्छी बात है यह चल दिमांग में यह खयाल आए कि की चीज़े कल करऊगा तो दिमाग में हमेशा लाना कि आपके हाग से आपकी सफलता दूर जा रही है दोस्तों वीडियो के अच्छा लगा तो इसको लाइक किजिए चेल किजिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को मैरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए बिल आइक ट्र कि नए वीडियो इसके नोल्टिफिकेशन आपको में वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ जूड़ने के लिए आपका प्रेम परो बहुत बहुत धन्यवाद